तो दोस्तों, जो भी लोग यहाँ पर दांत खाज और खुजली से जो परेशान है वो आज का वीडियो एंड तक ज़रूर देखें, क्योंकि एक ऐसा उपाय मैं आपको बताने जा रहा हूँ जिनसे आपकी ये जो दांत खाज और खुजली है आसानी से कुछ ही दो से तीन दिन में बिल्कुल ही गायब हो जाएगी। तो आप इस video को एंड तक बने रहिए। यहाँ मैं इस video में इस नुस्खे को बताने से पहले ही आपको यहाँ पर ये बता देता हूँ कि अगर आप ये नुस्खा यूज़ करें तो हो सकता है आपको थोड़ी बहुत जलन तो होगी ही, क्योंकि इसमें हम कुछ मिला नहीं वाले हैं। ऐसा कुछ आपको थोड़ी बहुत जलन होगी तभी आपकी ये जो दांत खाज खुजली है वो आसानी से मिट सकेगी। तो आइए दोस्तों, मैं आपका ज़्यादा टाइम नहीं लेता और फटाफट से इस video को स्टार्ट कर देता हूँ। मैं आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करता हूँ कि इस video को जितना हो सके उतना लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो दोस्तों, यहाँ पर जो आप ये देख रहे हैं ये है फिटकारी। फिटकारी आपको बाज़ार में आसानी से फिटकारी कहीं पर भी मिल जाएगी। तो आप लगभग एक से दो रुपए की फिटकारी ले लीजिए और इसका कुछ इस तरह का ये जो पाउडर है हमने फिटकारी का यहाँ पे तैयार कर लिया है। तो यहाँ पर लगभग आपको आधा चम्मच जितनी ये जो फिटकारी है यहाँ पर आपको ये फिटकारी ले लेनी है। दूसरी इसमें चीज़ हम यूज़ करने वाले हैं लेमन। तो आपको लगभग आधा से एक चम्मच जितना ये जो लेमन है वो आप इसमें ऐड कर दीजिए। तो हम, हम इसमें लगभग एक चम्मच जितना ये जो लेमन है इसमें ऐड करेंगे नींबू का रस। दोनों को अच्छे से मिलाना है और मिला के लगभग दो से तीन मिनट तक यूँ ही छोड़ दीजिए ताकि अच्छे से एक दूसरे में घुल मिल जाए। अब मैं आपको इसको लगाने का सही तरीका बताता हूँ कि किस प्रकार से आप इसको लगाएंगे तो आपकी जो दांत खाज और खुजली है वो आसानी से मिट जाएगी। सबसे पहली तो बात ये कि आपको इसका यूज़ रात को सोने से पहले ही करना है, पूरे दिन नहीं करना। रात को सोने से पहले आपको जहाँ भी दांत खाज और खुजली की जो प्रॉब्लम है वहाँ पर उस जगह पर आप अच्छी तरह से खुजा लीजिए। आपको जब जहाँ पर भी दांत खाज और खुजली है वहाँ पर अच्छी तरह से खुजा लीजिए। उसके बाद डेटॉल का जो लिक्विड आता है उनसे उस जगह को वॉश कर लीजिए गर्म पानी से। उसके बाद ये जो नुस्खा है वो अप्लाई कीजिए। लगभग से लगभग तीन से चार मिनट तक आपको थोड़ी बहुत जलन हो सकती है और इसको यूं ही पूरी रात भर आपको दांत खाज और खुजली जहां पर भी है वहां पर आपको इसको लगाकर रखना है। तो आप मॉर्निंग में उठ के इसको बिल्कुल अच्छी तरह से गर्म पानी से वॉश कर लीजिए। फिर दूसरी रात वही सेम प्रोसेस जो मैंने आपको अभी बताई वो आप ट्राई कीजिए। दो से तीन दिन अगर आप ये यूज़ करेंगे तो आपकी आपने जो डॉक्टर वगैरह के पास से जो दवाइयाँ वगैरह ली थी, आपके जो पैसे हैं वो जो बर्बाद हुए थे, वो ये नुस्खा सिर्फ दो से तीन दिन में ही आपकी दांत खाज खुजली को मिटा देगा। तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए आज का ये नुस्खा हमारा कैसा लगा। मिलता हूँ नए नुस्खे में, तब तक के लिए दोस्तों नमस्कार।